हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे पीएस वुमेन और बीएच वुमेन यानी कि Perth Scorchers वुमेन्स और Brisbane Heat वुमेन्स के बीच में जो आपको W B B L T twenty women's Big Bash League T twenty का पहला सेमीफाइनल आप लोग कह सकते हो, या फिर भैया जो चैलेंजर मैच खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। अब देखो चैलेंजर मैच की एक खास चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जो भी टीम यहाँ पे विन करेगी ना भाई, वो देखो सीधा जाएगी फाइनल के अंदर, ठीक है। और जो टीम यहाँ पे मैच को हारेगी वो देखो बाहर हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। एक बार फिर से रिपीट कर दूँ, दोनों टीम्स में से जो भी टीम इस मैच को विन करेगी वो जाएगी डब्ल्यू बी बी एल दो हज़ार तेईस के फाइनल के अंदर, और जो टीम हारेगी वो जाएगी भाई अपने घर पे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो आप लोग किस प्रकार इस मैच में अपना एक टीम सिलेक्शन करोगे, कौन से प्लेयर्स को टीम में आप लोग पिक करके चलोगे, कैप्टनसी किसको करोगे, वाइस कैप्टनसी किसको करोगे, प्लेयर्स का रोटेशन आप लोग किस प्रकार करोगे, तो वो सारी चीज़ें आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो कंप्लीट देखना, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। सबसे पहले चैनल पर नहीं होती यार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। दोस्तों वीडियो पसंद आए, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में चाहिए, सबसे ऊपर टॉप में एक पिन कमेंट मिलेगा, वहाँ पे लिंक है, सिंपली उस लिंक पे क्लिक करना और Telegram Channel को आप लोग ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंजेस वगैरह करेंगे, आपको सारी अपडेट Telegram Channel पर दी जाएगी। तो लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन और वीडियो को डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा, सिंपली आप लोग वहाँ से Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से देखो मैच की बात करेंगे तो सबसे पहले आएंगे एक बार विकेट कीपिंग सेक्शन में। पहली ऑप्शन आपके पास में बेथ मुन्नी की रहेगी, दूसरी ऑप्शन आपके पास में रेड माइने की रहेगी और तीसरी ऑप्शन आपके पास में बेस हीथ की रहेगी। देखो अभी के लिए ना आप लोग बेस हीथ को थोड़ा सा अवॉइड करके चलो, आप लोगों को दो प्लेयर के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है, बेथ मूनी प्लस आप यहाँ पे आपको दूसरी प्लेयर रेड माइने मिलेंगे। सबसे पहले मुन्नी की बात करेंगे जो कि Perth Scorchers women की साइड से आपको ओपनिंग बल्लेबाज दिखेंगी, यानी कि ओपन करना है और इस सीजन की जो फॉर्म रही है वो इनकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिले। अब तक चौदह मैच के अंदर ये टोटल पाँच सौ उनतालीस रन कर चुके हैं, जहाँ पे इनका एवरेज आपको लगभग साढ़े तिरपन या फिर भैया चौवन के आसपास आप लोग मान के चल सकते हो। काफ़ी तगड़ी प्लेयर है, स्टार्टिंग में पूरे छह ओवर के पावर प्ले का बेनिफिट उठा सकती है, तो आपके लिए एक बिल्कुल कॉमन पिक रहेगी। अगर आप लोग स्मॉल लीग खेल रहे हो, हेड टू हेड लीग की बात करूँ, थ्री मेंबर की बात करें या फिर फोर मेंबर की बात करें, तो आपके पास में बेथ मूनी जरूर से होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में रेड माइने, देखो ये भी ओपनिंग बल्लेबाज है जो कि आपको Brisbane Heat की साइड से ओपनिंग करती हुई दिखेंगे। इनकी अगर मैं फॉर्म की बात करूँ तो चौदह मैच के अंदर इन्होंने तीन सौ इक्कीस रन करे हैं, जहाँ पे इनका जो एवरेज है वो आपको लगभग साढ़े बाईस या फिर तेईस के आसपास देखने को मिल जाएगा। प्लस पॉइंट ये है कि भाई देखो ओपनिंग बल्लेबाज है, ठीक है, क्योंकि देखो बीस ओवर का मैच है और बीस ओवर के मैच में क्या होगा कि टॉप के जो चार पांच बल्लेबाज रहेंगे ना वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। तो उस केस में आप लोग रेड माइने के साथ में जा सकते हो। बेस हीथ देखो कहीं पे भी बल्लेबाजी करने आ सकती है, इनको टीम वन डाउन भी बल्लेबाजी करवा देती है, इनको टीम यहाँ पे थर्ड या फिर फोर्थ या भैया फिफ्थ डाउन पे भी बल्लेबाजी करवा देती है। तो इनका बैटिंग ऑर्डर अभी कुछ कंफर्म नहीं कह सकते, तो ये चीज़ ध्यान में रखो। सिर्फ आपको दो प्लेयर पे ज़्यादा फोकस करना है, बेथ मूनी प्लस रेड माइने। अभी के लिए मैं देखो मुन्नी को अपनी टीम में जरूर से पिक करके चलूंगा। एक बार आएंगे यहाँ से बैटिंग सेक्शन के अंदर, तो यहाँ से आपके पास में पहली ऑप्शन रहेगी ग्रेस हैरिस की, दूसरी ऑप्शन विनफील्ड की, तीसरी ऑप्शन मैकना डुप्रीज रहेगी, चौथी ऑप्शन में आपके पास में डार्क की ऑप्शन रहेगी और पांचवी ऑप्शन की बात करो तो कोले पेपारो। आपके पास में बहुत सारी ऑप्शन है, लेकिन जो प्लेयर इंपॉर्टेंट है सबसे पहले उनके ऊपर ज़्यादा फोकस आपको करके चलना है। पहली ऑप्शन ग्रेस हैरिस की रहेगी। इनकी बात करें, ये आपको देखो ओपनिंग करती दिखेगी Brisbane Heat वुमेन्स की टीम की साइड से। अगर मैं इनके परफॉर्मेंस की बात करूँगा तो टोटल पंद्रह मैच के अंदर अब तक ये चार सौ रन कर चुकी है, जहाँ पे इनका एवरेज जो है लगभग आपको साढ़े तीस या फिर इकतीस के आसपास देखने को मिल जाएगा। और देखो ये काफ़ी तगड़ी प्लेयर है, ये तगड़ी हिटिंग करके जा सकते हैं, काफ़ी तेज़ गति से खेलने वाली प्लेयर है, पूरा पावर प्ले के छः ओवर का बेनिफिट उठा के जा सकते हैं। अगर छः ओवर ये विकेट पे रुकी ना तो बंदी तगड़े रन मार के जाएगी, आप लोग एक चीज़ ध्यान में रखो। उसके बाद में लोरा विनफील्ड हिल्ड रहेंगी, उसके बाद में मैग्ना डुप्रीज आपके पास में ऑप्शन है। यहाँ से सबसे पहले अगर मैं विनफील्ड हिल्ड की बात करूँ जो कि आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे यहाँ पे Perth Scorchers की साइड से, ज़्यादा मैचेस खेलने का मौका इनको मिला नहीं है, लेकिन जितने भी चांसेस मिले उनके बेस पे अगर आपको बताऊँ तो चार मैच में अब तक ये केवल 78 रन कर पाई है, तो उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं देखने को मिली। उसके बाद में डुप्रीज के ऑप्शन है, ये देखो अगर थर्ड डाउन या भैया सेकंड डाउन पर बल्लेबाजी करती है ना आपके लिए प्लस पॉइंट बन जाएगा, लेकिन जितना नीचे बल्लेबाजी करना है ना उतना मेरे हिसाब से इंपैक्ट ना छोड़ के जाए, तो वो चीज़ आप लोग ध्यान में रखो। मोस्ट प्रोबेबली आपको सेकंड या फिर थर्ड डाउन पर ही ये बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, ठीक है। अगर मैं इनके फॉर्म की बात करूँगा तो अब तक टोटल पंद्रह मैच के अंदर ये तीन सौ तैंतालीस रन कर चुके, जहाँ पे इनका साढ़े चौबीस का एवरेज आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में डार्क की ऑप्शन है कि जिन्होंने लास्ट मैच थर्ड डाउन पे बल्लेबाजी करी थी, टीम इनको इस मैच में थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी में रख सकती है, क्योंकि भाई सोफी डिवाइन जो इनकी टीम की एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, यहाँ से मैं आपको बता दूं सोफी डिवाइन ने लास्ट मैच में ना फोर्थ डाउन पे बल्लेबाजी करी थी, क्योंकि वहाँ पे आपको एक प्लेयर जो जिसका मैंने अभी आपको नाम बताया डार्क, इन्होंने देखो ऊपर बल्लेबाजी करी थी, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रख के चलना, ठीक है। अगर यहाँ पे सोफी डिवाइन ऊपर बल्लेबाजी करने आएगी ना तो डार्क का बैटिंग ऑर्डर नीचे जा सकता है, ये चीज़ आप लोग ध्यान में रख के चलोगे। तो अभी देखोगे तो मैं डार्क को देखो उतनी बढ़िया ऑप्शन में लेके नहीं चलूँगा, ये चीज़ आप लोग सबसे पहले ध्यान में रख के चलना। लेकिन फिर भी अगर मैं इनकी फॉर्म की बात करूँ एक बार तो मैं वो आपको बता दूँ। डार्क की अगर मैं बात करूँ तो इनके बल्ले से उतने रन्स नहीं देखने को मिले, टोटल चौदह मैच के अंदर ये अब तक एक सौ पिचहत्तर ही रन्स कर पाई है, तो आप लोग समझ पाओगे उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है। नीचे आओगे कोले पेपारो, ये देखो आपको वन डाउन पे बल्लेबाजी करती हुई दिखी थी। अगर मैं लास्ट मैच की बात करूँ Perth Scorchers की साइड से, इनका भी बैटिंग ऑर्डर भाई चेंज हो सकता है, बट इनकी अगर मैं फॉर्म की बात करूँगा ना तो दस मैच के अंदर अब तक इन्होंने टोटल सिक्सटी नाइन रन करे हैं, तो मतलब उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, आप लोग अवॉइड करके चल सकते हो। लोरा हैरिस वैसे भी उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, तो अभी आपके पास में देखो एकमात्र सेफ विकल्प रहेगी यहाँ से। अगर मैं ग्रेस हैरिस की बात करूँ, अगर आप लोग थोड़ा सा यूनिक चीज़ें ट्राई करना चाहो तो विनफील्ड हिल्ड या फिर भैया मैग्ना डू प्रिज के साथ में आप लोग डेफिनेटली जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर आएंगे, पहली ऑप्शन जैस जोनासन, दूसरी नेट सीवर ब्रंट की रहेगी, यहाँ से सोफी डिवाइन अमेलिया कैर रहेंगी। ये देखो सारी प्लेयर जो रहेंगे ना ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये ऊपर वाली जो पांच प्लेयर है आप लोग स्टार मार लेना भाई, आपकी स्मॉल लीग की टीम में जरूर आनी चाहिए, चाहे आप लोग यहाँ पे head to head league join करो, आप लोग थ्री मेंबर खेलो फोर मेंबर खेलो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये चार पांच प्लेयर जो रहेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की, ये सारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और सभी के सभी आपके टीम्स में जरूर से होनी चाहिए। अब यहाँ से सबसे पहले बात करेंगे जोनासन की। देखो बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे जाएगा, पहली चीज़ ध्यान में रखोगे। दूसरा पूरे आपको चार ओवर गेंदबाजी मिलेगी, वहाँ पे आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, ठीक है। सबसे पहले brisbane heat की साइड से अगर मैं यहाँ से बात करता हूँ कौन सी प्लेयर के बारे में भाई जो आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे जैस जोनासन। अब तक देखो ये चौदह मैच के अंदर ना टोटल इक्कीस विकेट निकाल चुके हैं, जहां पे इन्होंने लगभग साढ़े इक्यावन ओवर के आसपास गेंदबाजी करवाई है। उसके बाद में नेट सीवर ब्रंट, इन्होंने लास्ट मैच सेकंड डाउन में बल्लेबाजी करी थी। गेंदबाजी इनकी कंफर्म नहीं है कि भाई पूरे चार ओवर ना भी डाले, हो सकता है दो ओवर डाल के जाए, हो सकता है तीन ओवर डाले। अगर विकेट मिलती है तो फिर पूरे अपने चार ओवर डाल के भी जा सकते हैं। तो अभी के लिए आप लोगों के लिए बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी दोनों से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो यहाँ से अगर मैं नेट सीवर ब्रंट की बात करूँगा ना तो इन्होंने देखो रन्स भी ठीक ठाक करे हैं, क्योंकि आठ मैच में अब तक टोटल ये एक सौ तिहत्तर ही रन्स कर पाई है। जबकि अगर मैं इनकी गेंदबाजी की बात करूँ ना तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि गेंदबाजी इन्होंने ज़्यादा कुछ खास नहीं करवाई, क्योंकि आठ मैच में अब तक इन्होंने सिर्फ आठ ही ओवर की गेंदबाजी करवाई है, जहाँ पर इनके नाम आपको दो विकेट देखने को मिल जाएंगे। बाकी प्लेयर इंपॉर्टेंट है तो फिर छोड़ के नहीं चल सकते। उसके बाद में Sophie Devine important captaincy vice captaincy की one of the best choice आपके लिए रहेंगी, तो इनके साथ में तो आप लोग जरूर जाओगे। और ये देखो चैलेंजर मैच है, मतलब दोनों टीम्स के लिए इस मैच की इंपॉर्टेंस जो रहेगी ना वो सबसे ज़्यादा रहेगी। तो I think यहाँ पे टीम्स ज़्यादा रिस्क नहीं उठाएगी, तो सोफी डिवाइन आपको मोस्ट प्रोबेबली इस मैच में ऊपर बल्लेबाजी करती हुई जरूर से दिख सकती हैं। सो आप लोग अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में जरूर से लेके चल सकते हो। अगर मैं इनके बल्लेबाजी की बात करूंगा तो वहां पे देखो डिवाइन ने चौदह मैच के अंदर ना छत्तीस ओवर डाल के सबसे पहले तो चौदह विकेट्स लिए हैं। और अगर मैं इनकी बल्लेबाजी की बात करूँ तो वहां पे भी डिवाइन ने ना काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाई है, क्योंकि चौदह मैच के अंदर अब तक ये टोटल चार सौ छिहत्तर रन कर चुके हैं, जहाँ पे एवरेज आपको लगभग चालीस के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो क्यों इंपॉर्टेंट है अब आप लोग शायद वो चीज़ समझ पाओगे। उसके बाद में एमिलिया कैर, ये भी आपको सेकंड डाउन बल्लेबाजी प्लस पूरे चार ओवर की गेंदबाजी करके देंगे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बहुत बढ़िया चॉइस आपके लिए बनेगी। तो इनकी अगर मैं एक बार फॉर्म की बात करूँ, सबसे पहले इनके अगर मैं बल्लेबाजी की बात करूँ एमिलिया कैर की, तो टोटल इन्होंने अब तक दस मैचेस खेले, जहां पे ये टोटल दो सौ चौरानवे रन कर चुकी, साढ़े उनतीस के आसपास इनका एवरेज आपको दिखेगा। जबकि अगर मैं इनकी गेंदबाजी की बात करूँ एमिलिया कैर की, तो गेंदबाजी में इन्होंने दस मैच के अंदर टोटल सैंतीस ओवर की गेंदबाजी करवाई है, जहां पे टोटल ये नौ विकेट निकाल चुके हैं, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएंगे। एडगर की बात करें, ये देखो बैटिंग से आप लोग ज़्यादा इंपॉर्टेंट मत समझना, क्योंकि गेंदबाजी के बेस पे इंपॉर्टेंट रहेगी, बल्लेबाजी इनकी काफ़ी नीचे आएगी, अगर आएगी हिटिंग कर सकती है नो डाउट, लेकिन आप लोग सिर्फ एज ए गेंदबाज अपनी टीम में बैक कर सकते हो। अगर मैं इनके फॉर्म की बात करूंगा तो चौदह मैच के अंदर अब तक टोटल इन्होंने देखो बीस विकेट लिए, तो क्यों इंपॉर्टेंट है अब आप लोग शायद वो चीज़ समझ पाओगे। उसके बाद में देखो दो ऑप्शन आपको और मिलेगी, सबसे पहले नोट रहेंगे, उसके बाद में जॉर्जिया वोल रहेंगे। एक बार brisbane heat की साइड से नोट के बारे में बात करते देखो गेंदबाजी के बेस पर रखना चाहो रख सकते हो, क्योंकि पंद्रह मैच में अब तक टोटल पैंतीस ओवर इन्होंने गेंदबाजी करवाई है, जहां पे अगर मैं विकेट्स की बात करता हूँ टोटल ये दस विकेट निकाल चुकी है। लेकिन किस मैच में पूरे चार ओवर डालेंगे किस में नहीं डालेंगे भाई उस चीज़ की गारंटी नहीं दी जा सकती। जो जेन्युइन चीज़ है ना मैं आपको वो बता के चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इनके पास में ना ऑप्शंस बहुत सारी होती है, तो किसी के भी ओवर कट हो सकते हैं। उसके बाद में जॉर्जिया वोल को वैसे भी छोड़ सकते हो, मेरे हिसाब से उतनी कुछ खास प्लेयर मुझे नहीं लगती, बट फिर भी अगर मैं एक बार इनकी बात करूँ तो पंद्रह मैच में लगभग चौंतीस ओवर गेंदबाजी करवा के इन्होंने सिर्फ चार विकेट अब तक लिए हैं। बट ये जो पांच प्लेयर है ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रही है, इनके साथ में आप लोग जरूर से जाओगे। बॉलिंग सेक्शन में एलेना किंग रहेंगे, निकोल हैंगोक रहेंगे, सिपल के साथ में जा सकते हो, इंसवर्थ के साथ में जा सकते हो, नीचे आओगे मिल्स की ऑप्शन है या फिर भैया पेस्टल के साथ में, उनको हटा दो। ये दो प्लेयर तो कॉमन पिक है, इनके साथ में आप लोग डेफिनेटली जाओगे। सबसे पहले एलेना किंग की अगर मैं बात करूंगा तो चौदह मैच में अब तक ये टोटल सोलह विकेट निकाल चुके हैं, जबकि अगर मैं हैंकोक की बात करूंगा तो इन्होंने भी देखो पंद्रह मैच में टोटल उन्नीस विकेट लिए, तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में बात करें शिपल के बारे में, तो शिपल की अगर मैं फॉर्म की बात करूंगा तो इन्होंने देखो पंद्रह मैच में टोटल सोलह विकेट लिए, तो ये प्लेयर भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगी। तो ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक्स हैं स्मॉल लीग के पर्पज से अगर देखा जाएगा। बाकी अगर मैं एंसवर्थ की बात करूँ Perth Scorchers की साइड से, तो इन्होंने देखो बारह मैच में सैंतीस ओवर गेंदबाजी करवा के अब तक टोटल पंद्रह विकेट्स लिए हैं। तो इनसे भी आप लोग चार ओवर के परफॉर्मेंस में यानी कि चार ओवर कंप्लीट करने की उम्मीद करके जरूर से चल सकते हो। लेकिन अभी मैं इनको टीम में नहीं रखूंगा। तो मेरे दस प्लेयर की टीम आपको दिखेगी। अब फाइनल प्लेयर की चॉइस में आप लोग एंसवर्थ को लेकर चलो। ऑलराउंडर सेक्शन से आप लोग नोट के साथ में जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन में आप लोग देखो यहाँ से या तो विनफेल हिल्ड को ट्राई करो, मैग्ना डूप्रीज के साथ में जाओ, यहाँ से फिर आप लोग जा सकते हो रेड माइने के साथ में। फिलहाल मैं रेड माइने को टीम में बैक करूंगा। तो मेरा अब जो ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है वो क्रिएट हो चुका है दोस्तों, जो कि मैं एक बार आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। मेरी टीम में ये ग्यारह प्लेयर आ चुकी है, लेकिन इसको आप लोग ना डेमो टीम समझ के चलना, क्योंकि देखो टॉस के बाद में कोई भी चेंजेस इस टीम में करे जा सकते हैं या फिर भैया कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे भी चेंजेस किए जा सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी चेंजेस होंगे उसके जो अपडेट रहेगी या फिर जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद अपडेट करूंगा। कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप में एक पिन कमेंट है, लिंक आपको वहाँ पे मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में देखो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस आपको बता दूं। सबसे पहले एमिलिया कैर, सोफी डिवाइन, दो प्लेयर आपके लिए बेस्ट विकल्प है। मोस्टली बंदे इन्हीं में से एक को कैप्टन और एक को वाइस कैप्टन करके जरूर आएंगे। अगर आपको थोड़ा सा यूनिक चीज़ें ट्राई करनी है, आप लोग जैस जोनासन के साथ में जाओ, नेट सीवर ब्रंट आपके पास में विकल्प है, ग्रेस हैरिस के साथ में जाओ या फिर भैया बेथ मुनी के साथ में जाओ। ये चार प्लेयर आपके लिए थोड़ा सा यूनिक ऑप्शन रहेगी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। अगर मैं इस टीम में कोई भी चेंजेस करूँगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में कोई चेंजेस होंगे, आपको फाइनल टीम Telegram Channel पर अपडेट करूँगा। लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में ये पिन कमेंट है वहाँ पे मिलेगा, सिंपली ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल से जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।